पिछले काफी सालों से राजस्थान में कभी सरकार रिपीट नहीं हुई, एक बार कांग्रेस और एक बार भाजपा। राजस्थान की राजनीति का ये खेल इस बार थोड़ा मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि सीएम गहलोत अपने चुनावी अभियान में पिछले तीन चार महीनों से लगे हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ भाजपा में सीएम फेस को लेकर अभी संशय बना हुआ है। इन दोनों पार्टियों के अलावा राजस्थान में कुछ और भी नेता हैं जिन्हें सीएम की रेस का दावेदार माना जा रहा है। चलिए देखते हैं कौन होगा राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री। नमस्कार, मैं हूं प्रेरणा और आप देख रहे हैं ottindia। बता दें, राजस्थान के मुख्यमंत्री बनने की लिस्ट काफी लंबी हो चुकी है। राजस्थान की राजनीति में पिछले पांच सालों से काफी बदलाव देखने को मिला है। देश भर में मोदी लहर के बाद प्रदेश से भाजपा में पूर्व सीएम वसुंधरा राजे के अलावा भी कई बाकी बड़े नेता दिखाई दे रहे हैं। राजस्थान में सीएम फेस के लिए कांग्रेस से ज्यादा मारामारी भाजपा में नजर आ रही है, जहां एक तरफ कांग्रेस में सिर्फ सीएम के रूप में उनके कार्यकर्ता ashokgehlot और sachinpilot को देख रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ भाजपा में एक दो नहीं बल्कि पांच से ज्यादा दावेदार सीएम फेस की रेस में बने हुए हैं। इसी के चलते अभी भाजपा राजस्थान के लिए अपनी रणनीति को पूरी तरह तैयार नहीं कर पा रही है। बता दें, प्रदेश में अगर कांग्रेस की सरकार रिपीट होती है तो ashokgehlot का एक बार फिर सीएम बनना तय माना जा रहा है, लेकिन उनके साथ दिग्गज नेता sachinpilot को भी सीएम बनाया जा सकता है। कुछ दिनों पहले ही कांग्रेस आलाकमान ने गहलोत पायलट में सुलह करवाई थी, लेकिन राजनीति के जानकार बताते हैं अगर कांग्रेस यहां दोबारा सरकार बना लेती है तो एक बार फिर पायलट सीएम के लिए रेस में नजर आएंगे। राजस्थान भाजपा में सीएम फेस के लिए कई नाम सामने आ रहे हैं। इसमें पूर्व सीएम वसुंधरा राजे का नाम सबसे ऊपर माना जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ पूर्व प्रदेशाध्यक्ष डॉक्टर सतीश पुनिया, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, प्रतिपक्ष नेता राजेंद्र राठौड़ के अलावा सांसद दिया कुमारी का नाम भी सामने आ रहा है। इसके चलते भाजपा अभी राजस्थान के लिए अपनी चुनावी रणनीति को पूरी तरह हवा नहीं दे पा रही है। कांग्रेस और भाजपा के अलावा राजस्थान में इस बार आरएलपी पार्टी का भी दबदबा देखने को मिल सकता है। आरएलपी पार्टी के संयोजक नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल भी सीएम के रूप में देखे जा रहे हैं, लेकिन अभी उनकी पार्टी का इतना वर्चस्व देखने को नहीं मिल रहा है। फिर भी वो किसी बड़ी पार्टी के समर्थन से सीएम चुने जा सकते हैं। आज की हमारी इस खबर में इतना ही। बाकी राजस्थान की खबरों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें ottindia।